पहला प्रश्न, यदि 15 अगस्त 2011 को सोमवार था तो 17 सितंबर 2011 को कौन सा दिन था? बहुत ही आसान प्रश्न है, इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। कैसे सॉल्व करना है समझने का प्रयास करिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, 15 अगस्त 2011 से 17 सितंबर 2011 तक कितना दिन हो रहा है उसको मालूम करेंगे। कैसे मालूम करेंगे समझने का प्रयास करिए। सबसे पहले आपको समझना है अगस्त महीना कितने दिन का होता है, 31 का होता है या 30 का होता है? 31 का होता है। और यहाँ पर आपको सबसे पहले समझना है 15 अगस्त का दिन बता दिया गया है सोमवार था, तो आपको क्या करना है, अगस्त महीना में 15 दिन माइनस कर लेना है। तो अगस्त महीना होता है 31 का, उसमें 15 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 16। तो 16 आप यहाँ पर लिख लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, अगस्त के बाद सितंबर होता है, तो सितंबर का ही पूछा है, यानी कि 17 सितंबर को कौन सा दिन था, है ना। तो सितंबर में 17 दिन तक ही गया है, क्योंकि 17 दिन, 17 सितंबर का ही दिन पूछा है, तो सितंबर महीना 17 दिन, तो आप यहाँ पर 17 लिख लीजिए। अब आपको क्या करना है, जब भी आप कैलेंडर का प्रश्न सॉल्व करेंगे, जहां पर भी नंबर यानी कि वैल्यू 7 या 7 से अधिक आ रहा हो तो आपको 7 से डिवाइड कर लेना है। जैसे यहाँ पर 16 है तो 16 का आप 7 से डिवाइड कर लीजिए, इसको भी आप 7 से डिवाइड कर लीजिए। तो शेष आपको ध्यान देना है कि डिवाइड करने के बाद शेष कितना बच रहा है। जो शेष बचता है उसी को एक्स्ट्रा दिन कहते हैं, और दिन ज्ञात करने के लिए एक्स्ट्रा दिन ही मालूम करना होता है, ठीक है। तो 7 से डिवाइड करेंगे तो सात दूना चौदह, सोलह है ना, तो सात दूना चौदह, शेष कितना बच गया दो, तो आपको शेष को लेना है, तो शेष मैंने यहाँ पर लिख लिया दो। इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए, सात से सत्रह को डिवाइड करेंगे तो सात दूना चौदह, शेष कितना बच रहा है तीन, तो आप यहाँ पर तीन ले लीजिए। तो जोड़ने पर कितना आ रहा है पाँच, यानी कि सात से छोटा है ना, अगर सात या सात से बड़ा आता तो फिर से इसको डिवाइड करते, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब आपको क्या करना है, एक्स्ट्रा दिन कितना आया, पाँच आया, पाँच आया ना, तो पंद्रह अगस्त को सोमवार था ना, अब आपको क्या करना है, सोमवार में पाँच दिन आगे बढ़ना है, यानी कि सोमवार के बाद आपको पाँच दिन आगे बढ़ना है। तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, यानी कि शनिवार होगा। पाँच दिन हो गया ना, देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि सोमवार में आपको पाँच ऐड करना है, पाँच दिन आगे बढ़ना है। तो क्या मिला? शनिवार। तो शनिवार कहाँ पर है? ए ऑप्शन सही है। आंसर भी लिखा हुआ है, आंसर को देखते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं आंसर लिखा हुआ है, शनिवार सही है। अब यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर में, दूसरा नंबर को पढ़ के एक बार समझिए। यदि 15 सितंबर 2008 को शुक्रवार था तो 15 सितंबर 2009 को कौन सा दिन था? अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी 15 सितंबर है, यहाँ पर भी 15 सितंबर है। तब यहाँ पर आपको एक चीज समझना है, जैसे 15 सितंबर 2008 और 15 सितंबर 2009, इसका मतलब पूरा पूरी एक साल आपको समझना है। कोई भी डेट होगा, मान के चलिए 1 जनवरी 2008 और 1 जनवरी 2009, पूरा पूरी एक साल आपको समझना है। तो यहाँ पर आपको एक चीज समझना होगा, समझने का प्रयास करिए। तो 15 सितंबर 2008 और 15 सितंबर 2009, तो आपको पूरा पूरी एक साल समझना है, तीन सौ पैंसठ दिन समझना है। लेकिन कहीं कहीं पर ध्यान दीजिएगा, जैसे ये लीप वर्ष है ना, लेकिन इसमें प-, अ, फरवरी महीना शामिल नहीं है। अगर फरवरी महीना शामिल रहता तो एक दिन और ज़्यादा होता, क्योंकि लीप वर्ष में एक दिन ज़्यादा होता है। तो अब आपको यहाँ पर सिंपल में समझना है कि 15 सितंबर 2008 से लेकर 15 सितंबर 2009 तक में तीन सौ पैंसठ दिन, यानी कि एक साल। तो तीन सौ पैंसठ दिन, तो तीन सौ पैंसठ दिन को अगर आप 7 से डिवाइड करेंगे तो एक आपको मिलेगा एक्स्ट्रा दिन। <coughs> ऐसे भी आपको माइंड में याद रखना है, समझना है, यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन आ रहा है, हो रहा है, इसका मतलब एक्स्ट्रा दिन एक आपको मिलेगा। तो अब एक चीज आप समझिएगा, 15 सितंबर का दिन बता दिया गया है शुक्रवार, है ना, शुक्रवार बता दिया गया है। तो एक्स्ट्रा दिन एक आया तो एक आप जोड़ दीजिए शुक्रवार में, तो क्या होगा, शनिवार होगा। तो शनिवार कहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा, शनिवार कहाँ पर है, यानी कि बी में शनिवार है। तो देख लेते हैं आगे आंसर आता है या नहीं, ध्यान दीजिएगा।
तो यहाँ पर शनिवार राइट आंसर आ गया है, है ना। तो इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कहीं पर कोई डाउट हो, थोड़ा भी कोई संकोच हो, डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से डिस्कस करने का प्रयास करूंगा। और ट्रिक तो आपको बहुत मिलेगा, यूट्यूब में आपको एक से एक ट्रिक देखने को मिलेगा, लेकिन आप आज याद करेंगे कल भूल जाएंगे। आप इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए कोई ट्रिक का इस्तेमाल नहीं करना है, लेकिन बहुत ही कम समय में आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसको आप चाहते तो बिना कलम कॉपी यूज किए आप बता सकते थे। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा।